बल्लूर थाना क्षेत्र के गोलगांव में एक मकान की बालकनी में खड़ा युवक बिजली के करंट की चपेट में आने से पूरी तरह झुलस गया। उसे इलाज के लिए Sirohi सरकारी अस्पताल के ट्रामा सेंटर ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। जानकारी के अनुसार बल्लूर थाना क्षेत्र के गोलगांव में उठ जाने वाले मार्ग पर स्थित एक मकान में रहने वाला रवि कुमार उम्र इक्कीस साल, पुत्र सांकला कुमार घर की बालकनी में खड़ा होकर किसी व्यक्ति से मोबाइल पर बात कर रहा था कि अचानक उसका हाथ बिजली के तार को छू गया। जैसे ही करंट लगा वो नीचे गिर गया। वहां मौजूद लोगों ने इलाज के लिए Sirohi सरकारी अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर पहुंचाया, जहां मौजूद डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ ने इलाज शुरू किया। इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही बलूर थाने के सब इंस्पेक्टर भारू राम और कांस्टेबल मांगीलाल घटनास्थल पर पहुंचे और वहां से ट्रॉमा सेंटर पहुंचे। परिजनों की रिपोर्ट पर पुलिस ने मामला दर्ज कर शव का पोस्टमार्टम कर परिजनों को सौंप दिया। पुलिस घटना के कारणों की जांच कर रही है। Sirohi से राहुल रावल की रिपोर्ट।